नमस्कार मैं आपके साथ प्राचे गोले आनी और आप देख रहे हैं वीके नियूज अमेरिका के पूर रास्पती डोनल्ड ट्रम्म के कारेकाल को खतम हुए करीब दो महीनी का समय हो चुका है लेकिन इसके बाद भी ट्रम्प एक बार फिर चर्चा का विशे बन गए है इस बार वे अपने उठाए गए किसी कदम या दिये गए किसी बयान को लेकर सुर्खियों में नहीं बढ़ एक अलग ही मामले को लेकर चर्चा का विशे बन गए है बात थोड़ी आविश्वासनी है लेकिन रोचक भी है दरसल इन दिनों अमेरिका के पूर रास्पती डोनल्ड ट्रम्प की मूर्तियां बिकने लगी है और ये प्रतिमाएं और कोई नहीं बलकी कारेकाल के दुरान अमेरिकी सरकार के निशाने पर रहे चीनी कारोबारी ही तयार कर रहे हैं बता दे कि ये मूर्ति बुद्ध की तरह ध्यान की मुद्रा में हैं जिसके बात से ही ट्रम्प चर्चा का विशय बन गए हैं वही एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बुद्ध के रूप में ट्रम्प की मूर्तियां चीन के ओनलाइन शोपिंग प्लेटफोर्म ताओ बाओ में बेची जा रही हैं ये मूर्तियां अपनी कमपनी को फिर से महान बनाए सलोगन के साथ बिकरी के लिए रखी गए हैं वही फूजियन प्रांत के जियामी में एक फनीचर निर्माता ने पांच फीट की चीनी मिट्टी मूर्ति की तस्वीर के साथ एक पोस्ट भी साज़ा की है जिस पोस्ट पे लिखा गया है कि अगर आप बुद्ध के रूप में पूर अमेरिकी राष्टपती डोनल्ड ट्रम्प की एक चीनी मिट्टी की मूर्ति चाहते हैं तो अब आप उसे खरीद सकते हैं आपके पास उसका मोका है वही मामले को लेकर मूर्ति बेचने वाले विक्रेता का कहना है कि जादतर लोगों ने इसे सिर्फ अपने मरणजन के लिए खरीदा है उन्होंने कहा कि ये मूर्तिया लोगों को बेहत पसंद आ रही है जिस वजह से इनकी मांग भी बढ़ती जा रही है विक्रेता ने जानकारे देते हुए बताया कि उन्होंने पहले करीब 100 मूर्तियां तयार की थी लेकिन बाद में उन्हें उमीद से ज़्यादा ओडर मिले और लगातार मिल भी रही है विक्रेता ने आगे बताते हुए कहा कि डोनल्ड ट्रॉम्प की ये चीनी मिटी की मूर्तियां दो अकारों में उपलब्द है जी हां इनमें से एक मूर्ति पांच फीट की है जिसकी कीमत 153 डोलर यानि की करीब 11,000 रुपे के आसपास जब की दूसरे मूर्ति का आकार करीब 14 फीट का है जिसकी कीमत लगभग 613 डोलर यानि की करीब 44,000 रुपे है वहीं मूर्ति खरीदने वाले बीजिंग के एक व्यक्ती ली गू कियांग ने बताया कि वो एक छोटी सी फांग के मालिक है उन्होंने कहा कि बुद्ध के रूप में डोनल्ड ट्रम की मूर्ति को देखकर मुझे लगा कि ये मेरे कारेकाल में एक बहुत ही हास्यपुन वस्तु के तोर में रखी जा सकती है उन्होंने कहा कि मैं ट्रम की छोटी मूर्ति का इंतजार कर रहा हूँ इसका मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि मैं उनका प्रशनशक हूँ बलकि मैं इसे इसलिए खरीदना चाहता हूँ क्योंकि प्रतिमा में ट्रम बेहत शांत दिख रही है भई शेंगाई के एक खरीदार ने कहा कि ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे जब मैंने इस प्रतिमा को देखा तो मैंने इसे तुरंद खरीदे लिया ट्रम बहुत ही एहिंकारी यूग के नेता के तोर पे चर्चित है और मैं चाहता हूँ कि ये मूर्ति मुझे याद दिलाए कि ट्रम जैसे बिल्कुल भी मत बनो फिलाल इस खबर में तो बस इतना ही ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें बीके न्यूस धन्यवाद